आज हम बनाने वाले है चौकलेट ट्रॉफल्स चौकलेट ट्रॉफल्स के बहुती आसान रेसिपी है तो आए आज की रेसिपी को हम स्टार्ट करते है यहाँ पर मैंने लिया है वन कप पीनट्स पीनट्स को हम यहाँ पर रोस्ट कर लेंगे चौकलेट ट्रॉफल्स बनाना बहुती आसान है और इसे बनाने में बहुती कम इंग्रीडियन्स लगते है इस क्रिस्मस आप इसे जरूर ट्राय कीज़ेगा देखिए पीनट्स रोस्ट हो चुके है अच्छे से इसे में प्लेट में साइड में निकाल लोंगे थंडा होने के लिए यहाँ पर मैंने कुछ काजू और बदाम भी लिए है जिसे हम हलका सा रोस्ट कर लेंगे दो मिनिट के लिए काजू और बदाम भी अच्छे से रोस्ट हो चुके है इसे भी में साइड में निकाल लोंगे पीनट्स थंडे होने के बाद हम इसके छिलका निकाल लेंगे देखिए इस तरह से इसे हम मिक्सी के जार में ट्रांसपर करेंगे और इसमें काजू बधाम भी एड करेंगे जो हमने रोस्ट कर लिये थे हलके से इसे हम थोड़ा सा दरदरा पाउडर बना लेंगे इसके देखिए पीनट्स पाउडर भी आप रेडी हो चुके इसे में एक बाउल में निकाल लूँगी इसमें अब हमें डालना है कंडेंस्ट मिल्क कंडेंस्ट मिल्क के हापे में डो टेबल स्पून लूँगी अगर आपके पस कंडेंस्ट मिल अवेलेबल नहीं है तो आप इसमें मिल्टेड चॉकलेट भी डाल सकते हैं बाइंडिंग के लिए देखिए हम यह इसे अच्छे तरह से मिक्स कर लेना है अब हमें इसके स्मॉल साइज बॉल बना लेने है हातों से सबको में अच्छे से मिक्स कर लूँगे इस तरह से हम स्मॉल साइज इसके बॉल बना लेंगे लड़ू की तरह इसे हम साइज में प्लेट में निकाल लेंगे बागे बॉल्स भी में यहाँ पे बना लेती हूँ देखिए करीबन 10 बॉल यहाँ पे बने इसे हमें अब 10 मिनिट के लिए फ्रीज में रखना है तब तक हम चॉकलेट यहाँ पे कट कर लेंगे मैंने डार्क चॉकलेट लिया है इसे हम इसे नाइफ से कट कर लेंगे डार्क चॉकलेट की तरह हमेने भाइट चॉकलेट भी लिया है डार्क चॉकलेट और भाइट चॉकलेट को हम मेल्ट कर लेंगे मैंने ओवन में मेल्ट कर लिया है आप चाहे तो ग्यास पे भी इसे पतले में पानी रखके उपर से ये चोकलेट वाला बॉल हमें रखना है वैसे भी आप चोकलेट मेल्ट कर सकते हैं आप देख सकते हैं चोकलेट मैंने डार्क और वाइट दोनों मेल्ट करके लिए हैं मैंने ओवन में किया है दस मिनिट बाद हम पीनट बॉल्स निकाल लेंगे और उसको हम ऐसे चौकलेट में डिप कर लेंगे और यहाँ पर मैंने ट्रै को घी से ग्रीस कर लिया है ताकि यह जो ट्रफल से वो ट्रै पर चिपकते नहीं है आसानी से निकल जाते है अगर आप घी लगाते नहीं तो ट्रफल से चिपके रहते हैं निकलते नहीं ऐसे हमें बाकी बॉल्स भी ऐसे डिप कर लूँगे पाच बॉल मैंने डार्क चौकलेट में डिप किये है और पाच बॉल में वाइट चौकलेट में डिप कर लूँगे देखे इस तरह से हम सब बॉल को डिप करते जाएंगे सब बॉल्स को मैंने डिप कर लिया है इसे अब हम 10 मिनिट और फ्रीजर में रखेंगे यहाँ पर मैंने कुछ स्प्रिंग कर लिये है और डार्क और वाइड चॉकलेट को ऐसे कोन में डाल लिया है जिससे हम ट्रफल्स को डेकोरेट करेंगे आप देख सकते हैं इस तरह से मैं डार्क चॉकलेट ट्रफल्स पे वाइड चॉकलेट का डेकोरेशन कर रही हूँ और वाइड चॉकलेट पे हम डार्क चॉकलेट का डेकोरेशन करेंगे उपर से थोड़ा स्प्रिंकल डालेंगे ताकि ये बहुत ही खुब्सूरत लगते है प्रफल्स ते आप मंचाह डेकोरेशन कर सकते है ये दिखने में जितने अच्छे लगते है उतने ही टेस्ट भी इसका बहुत ही अच्छा है इस क्रिस्मस आप इसे जरूर ट्राइ किजिएगा बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आते है और ये काफी इजी रेसिपी है बहुत जल्दी बन जाती है और इसे बनाने में इंग्रीडेंट्स भी बहुत ही कम लगते है अगर आपको ये मेरी चौकलेट ट्राफल्स की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेर, कमेंट जरूर कीजिएगा बिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नहीं रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाबाई बिलते हैं